फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel is my investment में। वेदांता की delisting को लेके जबरदस्त तरीके का बज और न्यूज़ फ्लो मार्केट में पिछले कुछ वीक से बना हुआ है। फ्रेंड्स, इस न्यूज़ फ्लो के बीच में वेदांता के शेयर में एक ज़बरदस्त स्पर्ट भी हमें देखने को मिला है। काफ़ी सारे लोगों ने जिस तरह के news flow different news channels और डिफरेंट सोर्सेज से बनी है कि delisting तो 150 से ऊपर 160 से ऊपर के रेट पर हो सकती है। इस शेयर को ऊपर के रेट पर 131, 135 के आसपास भी काफ़ी लोगों ने लिया है कि यहाँ पर जो है हमें ऊपर की रेंज देखने को मिल सकती है। और आज एकाएक स्टॉक ने ज़बरदस्त करेक्शन दिखाई है। अब फ्रेंड्स, इस स्टॉक में क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए? करंट सीएमपी पे एवरेजिंग करें, फ्रेश खरीदारी करें या बेच के निकल जाएं। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम आपको इस पूरी delisting का पूरा खेल बताने वाले हैं। हमेशा जब भी कोई इवेंट इस तरह का होता है तो हमेशा उसके दो पहलू होते हैं कि delisting प्रीमियम पे होती है तो क्या हो सकता है, और अगर delisting ऑफर फेल हो जाता है तो क्या होगा। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम आपको के साथ में डिटेल में सारे सिनेरियोज डिस्कस करने वाले हैं और आपको बताने वाले हैं आपकी क्या स्ट्रैटेजी वेदांता के शेयर को लेकर होनी चाहिए। फ्रेंड्स, वेदांता का delisting प्रोसेस अब स्टार्ट हो चुका है। पाँच अक्टूबर को खुला था और नौ अक्टूबर को ये जो ऑफर है कंक्लूड हो जाएगा। फ्रेंड्स, अभी पाँच से नौ अक्टूबर के बीच में जिसका मर्जी जो चाहे वो वो बिड लगा सकता है। हालांकि जो इसका जो है प्राइस जो कंपनी ने रखा है वो लगभग सतासी अठासी रुपए के आसपास है, पर जिसको जिस भी रेट पे टेंडर करने हैं वो बिड लगा सकता है। इसके बाद सोलह अक्टूबर को काउंटर ऑफर आएगा, जहां कंपनी अपना रिवाइज्ड ऑफर देगी। जिस रेट पर भी कंपनी को बिड मिलती है, किसी ने दो सौ पे, किसी ने तीन सौ, किसी ने चार सौ पे लगाई, उसके बाद उसके अकॉर्डिंग जो भी काउंटर ऑफर कंपनी देगी वो सोलह तारीख को आएगा और सोलह तारीख को ये फाइनल हो जाएगा कि ये जो delisting है ये होनी है या नहीं होनी है। नौ तारीख को भी देखने वाली ये बात होगी कि जितने परसेंट शेयर कंपनी को चाहिए उतने delisting के लिए आते हैं या नहीं आते हैं। अगर उतने शेयर जो है delisting में टेंडर होने के लिए नहीं आते हैं तो ये delisting ऑफर वहीं पर ही फेल हो गया। यहाँ पर इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स के पास काफ़ी बड़ा चंक वेदांता का है जो जो है फाइनली डिसाइड करेंगे कि delisting होनी है या नहीं होनी है, जिसमें एल आई सी के पास सवा छः परसेंट और आई सी आई सी आई प्रूडेंशियल के पास लगभग पाँच परसेंट की स्टेक है। फ्रेंड्स, ये पाँच तारीख को ऑफर खुला और आज जो डेटा आया था कि delisting में जो है सिर्फ पाँच छः परसेंट के आसपास जो है शेयर अब तक टेंडर हुए हैं। आज ये शेयर इंट्राडे में लगभग पंद्रह परसेंट गिरा है। delisting का जो फ्लोर प्राइस था वो सतासी रुपये पच्चीस पैसे के आसपास था। प्रमोटर के पास पचास परसेंट के आसपास शेयर है और इनको delisting कराने के लिए thirty nine point eight six या कहिए one point four eight billion shares चाहिए जो टेंडर में आने चाहिए, तब भी ये delisting ऑफर सक्सेसफुल होगा। फ्रेंड्स, अब बात ये आती है कि इसमें जिन लोगों ने ऊपर के रेट पे लेकर ट्रैप हुए हैं उनकी क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए। delisting के ऑफर में हमेशा फर्स्ट एक दो दिन में कम ही बिड आएंगी, क्योंकि delisting में मैक्सिमम बिड जो आएंगे, जो टेंडर करेंगे लोग अपने शेयर को, वो लास्ट डे ही करेंगे, ताकि तब तक शेयर उनके डीमेट में रहे और अगर मार्केट में कोई स्पर्ट दिखे ओपन मार्केट में वो बेचना चाहें तो बेच दें। इस शेयर में जितना भी मोमेंटम पिछले कुछ वीक्स में बना है या पिछले कुछ महीनों में बना है, वो सिर्फ delisting की वजह से बना है। अदरवाइज मेटल शेयर ने कोई भी ऐसा मेटल शेयर नहीं होगा जिसने मार्केट को पीछे आउट परफॉर्म किया हो वेदांता को छोड़कर, और इसमें जो स्पर्ट बना है उसका फंडामेंटल रीजन ना हो के सिर्फ delisting का एक रीजन था। फ्रेंड्स, कुछ एक बातें आपको बहुत ध्यान से समझ लेनी चाहिए। काफ़ी सारे न्यूज़ चैनल्स और लोग और डिफरेंट प्लेटफॉर्म से आपको ये बात बता रहे हैं कि delisting 150, 160 या 170 रुपये तक भी हो सकती है, उससे कम पे कोई शेयर टेंडर नहीं करेगा। पहले तो आप ये बात समझ लीजिए कि वेदांता का शेयर ओवर करेक्टेड है और बहुत सारे इंस्टीट्यूशन और रिटेल इन्वेस्टर ऐसे हैं जिन्होंने 200, 220, 250 रुपए के रेट पे ये शेयर लिया हुआ है। तो ऑब्वियस है कि वो इतने नीचे के रेट पे स्टॉक टेंडर करेंगे या नहीं करेंगे, इस बारे में एक बहुत डाउट है। फ्रेंड्स, अगर यहाँ पे delisting 140, 50, 160 तक होती है तो तो रिटेल इन्वेस्टर्स जिन्होंने नीचे के रेट पे 90, 100 या 120, 130 पे लिया, उन्हें नुकसान होने की कोई गुंजाइश ही नहीं है, उन्हें जो है फ़ायदा ही होना है, वो चाहे 10% का हो चाहे 20% का हो। पर आप इस बात को समझ के चलिए कि अगर delisting ऑफर फेल हो गया तो क्या होगा। यहाँ पर जो वेदांता की मैनेजमेंट है और जिस तरह का कैश फ्लो उनके पास है, ये 87.25 रुपीज़ फ्लोर प्राइस आया था। काउंटर जो है अगर ऑफर आता है 150 160 के आसपास, जिस तरह से मार्केट मूवमेंट कर रहा है, एक्सपेक्टेशन की जा रही है 140 145 के पास आसपास आ सकता है, हालांकि उस पर कोई भी कमेंट नहीं किया जा सकता। अगर वहां पर ये मार्केट एंटिसिपेट करके delisting ऑफर फेल होता है तो आप मान के चलिए शेयर दोबारा से सौ रुपये चला जाएगा और जो रिटेल इन्वेस्टर ऊपर के रेट पे लेकर ट्रैप हुए हैं वो अगले दो साल नहीं निकल पाएंगे अगर फर्दर delisting प्रोसेस स्टार्ट नहीं होता है। पहली चीज़। दूसरी चीज़ कि कंपनी की मैनेजमेंट की ना ही इतनी ताकत है और ना ही करंट मार्केट सेंटीमेंट ऐसे हैं कि वो delisting delisting जो है 200, 220, 230 रुपए के आसपास इस शेयर की करा ले जाएं। वो मैनेजमेंट की इतनी कैपेसिटी भी नहीं है और उसका जो है जो इन्होंने फ्लोर प्राइस रखा है और जिस तरह का मार्केट एंटिसिपेट कर रहा है उसको देखते हुए उसके चांसेस भी ना के बराबर लगते हैं। तो जो लोग 125 130 रुपये पे एंटिसिपेशन पे खरीद के बैठे हैं कि delisting 150 के ऊपर हो जाएगी, किसी भी तरह से रिस्क रिवॉर्ड उनके फेवर में नहीं है, क्योंकि अगर delisting 150 के आसपास होती है तो मैक्सिमम उनको 10-12% का प्रॉफिट होगा, 15% का हार्डली प्रॉफिट हो जाएगा। और अगर delisting ऑफर फेल होता है तो ये शेयर वापस से सौ रुपये आ सकता है, इसमें कोई डाउट नहीं है। आज ही वन आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ की एक रिपोर्ट भी आई है जहां पर इसका टारगेट 120 रुपये दिया गया है। तो फ्रेंड्स इस स्टॉक में इस रेट पर चाहे वो 120, 25, 30 हो, करेक्शन के बाद भी फ्रेश खरीदारी ना करें इस delisting को लेकर। इस बात को ध्यान से समझ लीजिए। इस delisting के बेस पर 150, 160 में स्टॉक टेंडर हो जाए इस बात के तो फिर भी चांसेस हैं, पर यह स्टॉक कोई 200, 220, 250 जाने वाला नहीं है, इस बात को समझ लीजिए। अगर आपने लोअर रेट पे लिया है अस्सी रुपये, नब्बे रुपये, सौ रुपये या एक सौ दस रुपये तक, तो आप हर तरीके से सेफ हैं, क्योंकि अगर delisting ऑफर फेल भी होता है तो भी आपका कोई बहुत बड़ा नुकसान वहां से नहीं होगा, क्योंकि लोअर रेंज में भी चांसेस हैं कि स्टॉक 100 110 के आसपास सेटल हो जाएगा, delisting ऑफर फेल होता है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स इस करंट के रेट पर फ्रेश खरीदारी नहीं करनी है, इस बात को बहुत ध्यान से समझ लीजिए। और अगर आपने delisting के लिए ये स्टॉक लिया है तो आप 16 तारीख तक वेट करिए, 9 तारीख को देखिए कितनी बिड आती है। As a retail investor counter offer क्या आता है उसके बाद ही अपना स्टॉक टेंडर करिए। अभी आपको टेंडर करने की ज़रूरत भी नहीं है, अपने स्टॉक को अपने डीमेट में रखिए ताकि अगर ओपन मार्केट में प्राइस बढ़ता है तो आपके पास सेल करने का ऑप्शन रहे, क्योंकि टेंडर अगर आपने कर दिया तो सेम डे आपके शेयर डेबिट हो जाएंगे अकाउंट से। इस बात को समझ लीजिए, किसी भी अफवाह में आके अपर रेट पे इस पर फ्रेश खरीदारी करोगे तो delisting हो या ना हो दोनों ही केस में आपको कोई बहुत बड़ा प्रॉफिट नहीं होने वाला है। हाँ, अगर delisting ऑफर फेल होता है तो आपका नुकसान बहुत ज़्यादा हो सकता है। खरीदारी का लेवल वही था जब ये स्टॉक सौ रुपये के नीचे ट्रेड कर रहा था, अभी ये बढ़ चुका है। यहाँ पर फ्रेश एंट्री अफवाहों में फंस के लेने की गलती ना करें। फ्रेंड्स फर्दर आपकी कोई भी क्वेरी इस वीडियो को लेकर हो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। वीडियो आपको पसंद आई है लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। अगर चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.